सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन मीठी मुरली सुनके पाए सुख सघन आज का चिन्तन आज का चिन्तन ओम शान्ति गट्मानी स्नेह का सागर मिठा वावा दिव विग्यान देकर हम बच्चों को देवता बना रहे हैं तो आज बाबा हम बच्चों को कह रहे हैं तुम जितना जितना बाप को प्यार से याद करेंगे उतना आश्रिवाद मिलेगी बाप कटते जाएंगे साथ हैं बाप पूछ रहे हैं बाब बच्चों को किस धर्म में टिकने के मत देते हैं बाबा कहते हैं तुम अपने बिचित्रता के धर्म में टिको चित्र के धर्म में नहीं जैसे बाब भी देही बिचित्र हैं ऐसे बच्चे भी बिचित्र हैं फिर यहां चित्र शरीर में आते हैं अभी बाब बच्चों को कहते हैं बच्चे विचितर बनो अपने स्वधरम मिटी को देह अभिमान में नहीं आओ साथें बाब पूझ रहे हैं भगवान भी ड्रामा अनुसर किस बात के लिए बंध है मान है बाबा केते हैं ड्रामा अनुसर बच्चों को पतित से पावन बनाने के लिए भगवान भी बंधय मान है उनको आना ही है पुरुशतम संगमिक पर बाब बैट रुवानी बच्चों को समझाते हैं जब ओम शंदी कहा जाता है तो गोया अपनी आत्मा को सुधर्म का परिचे दिया जाता है तो ज़रूर बाब भी आटोमेटिकली याद आता है क्योंकि याद तो हर एक मनिश्य भगवान को ही करते हैं सिर्फ भगवान का पुरा परिचे नहीं है भगवान अपना और आत्मा का परिचे देने ही आते हैं पतित पावन कहा ही जाता है भगवान को पतित से पावन बनाने के लिए भगवान भी ड्रामानुसर बंध है माने है भगते बंध है माने है मतलब बंधा हुआ है यह भी तुम समझते हो मुरूति लोग में आयू कम होती है अकाले मुरूति होती रहती है वो फिर अमर लोग जहां अकाले मुरूति नहीं होती क्योंकि पवित्र हैं इसलिए अकाले मुरूति होने ही होती है आप पवित्रता से ब्यविचरी बनते हैं और आयू भी कम होती है बल भी कम हो जाता है सत्तिग में पवित्र होने कारण आब ये भी चरी है बल भी जास्ति रहता है बल विगर राजाई कैसे प्राप्ति की जरूर बाप से उन्होंने आश्रिवाद ली होगी बाप है सर्विश शक्ति मान आश्रिवाद कैसे ली होगी बाप कहते हैं मुझे याद करो तो जिन्होंने जास्ती याद किया होगा उन्होंने ही आश्रिवद ली होगी आश्रिवद कोई मांगने की चीज नहीं है ये तब मेहनत करने की चीज़े है जितना जास्ती याद करेंगे उतना जास्ती आश्रिवद मिलेगी अर्थात उंचे ते उंच पद मिलेगा यादी नहीं करेंगे तो आश्रिबाद भी नहीं मिलेगी लोकिक बाप बच्चु को कभी यहनी कहते हैं कि मुझे याद करो वो छोटे पन से आपे ही मम्मा बाबा करते हैं अरगान्स छोटे हैं बच्चे बड़े कव ऐसे बाबा बाबा मम्मा मम्मा नहीं कहेंगे उन्हों की बुद्धी में रहता है यह हमारे माबाप हैं जिन से हम बरसा मिलना है कहने की बायाद करने की बात नहीं रहती है यहां तो बाप कहते हैं मुझे और बरसे को याद करो हद के सम्मंद को छोड़ अव बेहत के सम्मंद को याद करना है बाबा कहते हैं आस्रिवाद कोई मांगने की चीज नहीं है ये तो महनत करने की चीज है जितना जास्ती याद करेंगे उतना जास्ती आस्रिवाद मिलेगी तो बबा केते हैं मुझे बड़े प्यार से याद करो गती कहा जाता है मुक्तिधाम को और मुझे याद करने से गती सदगती मिलेगी सदगती कहा जाता है फिर सुखधाम को आ बबाब कोई भी पहले आएगा तो जरूर सुख ही पाएगा बाप सुख के लिए ही आते हैं जरूर कोई बात डिफिकल्ट है इसलिए इनको उंच पढ़ाई कहा जाता है जितनी उंच पढ़ाई उतनी डिफिकल्ट भी होगी सभी तो पास करना सकें बड़ते बड़ा इंतिहान बहुत थोड़े स्टूडेंट पास करते हैं क्योंकि बड़ा इंतिहान पास होने से फिर संसकार का पघार भी बहुत देना पढ़ेगा कोई स्टूडेंट बड़ा इंतिहान पास करके भी ऐसे ही बेठे रहते हैं सरकार के पास इतना पैसा नहीं है जो बड़ा पघार दें यहां तो बाप केते हैं जितना उँच पढ़ेंगे उतना उँच पढ़ पाएंगे ऐसे भी नहीं सब कोई राजाएं बा साहुकार बनेंगे सारा मदार पढ़ाई पर है भक्ति को पढ़ाई नहीं कहा जाता यते हैं रुखानी ग्यान जो रुखानी बाप पढ़ाते हैं कितनी उच पढ़ाई है बच्चों को difficult लगता है क्योंकि बाप को याद नहीं करते तो characters भी सुधरते नहीं है जो अच्छा याद करते हैं उनके characters भी अच्छे होते जाते हैं बहुत बहुत मीठे सर्विसेबुल बनते जाते हैं characters अच्छे नहीं हैं तो कोई को पसंद भी नहीं आते हैं जो नापास होते हैं तो जरूर characters में रोला है स्री लक्ष्मी नाराण के characters बहुत अच्छे हैं राम को दो कला कम कहेंगे भारत रावन राज्ये में जूट खंड हो पड़ता है सच खंड में तो जरा भी जूट हो ना सके रावन राज्ये में जूटी जूट जूटे मनिश्य को देविगुण बाला कहने सकते ये बेहत की बात है अभी बाप कहते हैं ऐसी जुटी बाते किसी को ना सुनाओ एक इश्वर की मत को ही लिगल मत कहा जाता है मनुश्य मत को इलिगल मत कहा जाता है लिगल मत से तुम उँच बनते हो पर उन्तो सब नहीं चल सकते हैं तो illegal बन पड़ते हैं कई बाप के साथ प्रतिज्यां भी करते हैं बाबा इतनी आयू हमने illegal काम किये हैं अभी नहीं करेंगे सबसे illegal है काम विकार का भूत बाबा कहते हैं देहे अभिमान का भूत तो सब में है ही माय भे पुरुष में देह अभिमानी ही होता है हम आत्मा बीचित्र है फिर यहां चित्र मतलब शरीर में आते हैं बीचित्र मना बिंदू और शरीर में आना मना आत्मा शरीर में आती है अभी बाप फिर कहते हैं बीचित्र बनो बाबा कहते हैं शिब बावा को सिर्फ गुलाब के फूल ही चड़ाएं परन्तु नहीं अक के फूल भी चड़ाते हैं बाप के बच्चे कोई फूल भी बनते हैं कोई अक भी बनते हैं पास नापास तो होते ही हैं खुद भी समझते हैं कि हम राजा तो बनने ही सकेंगे आप समान नहीं नहीं बनाते हैं सावकार कैसे कौन बनेंगे वो तो बाप जाने आगे चल तुम बच्चे भी समझ जाएंगे कि अफलाना बाप का कैसा मददगार है कलब कलब जिन्होंने जो कुछ किया है वो ही करेंगे इसमें फर्क नहीं पड़ सकता बाप पैंट्स देते देते हैं ऐसे ऐसे बाप को याद करना है और ट्रांसपर भी करना है जितना याद करेंगे ट्रांसपर होता जाएगा ऐसे नहीं कि उंचे ते उंच नाम रूप बला है इतना समझते हैं उंचे ते उंच भगवान है ऐसे नहीं किये उंचेते उंच नाम रुबला है वो है ही निराकार फिर उंचेते उंच साकार यहां आते हैं ब्रह्मा विश्णु शंकर को देपता कहा जाता है तो आज बाबा हम बच्चों को धारणा के लिए कहते हैं यह रूहानी पढ़ाई बहुत उंची और इसमें पास होने के लिए बाब की याद से आश्रिवाद लेनी है अपने करेक्टर सुधाने अभी कोई भी इलिगल काम नहीं करना है बीचितर बनना अपने सुधर में टिकना है और बीचितर बाब को याद करना है जितना हम बाब को याद करेंगे पवितर बनते जाएंग परीगल मत पर भी चलना है। तो आज बाबा हम बच्चों को बरदान दे रहे हैं। बाप के साथ दोरा पवित्यता रूपी स्वधर्म को सहज पालन करने वाले मास्टर सर्विशक्तिवान भवा। आत्मा का स्वधर्म पवित्यता है और पवित्यता परधर्म है। जब स्वधर्म का निष्चे हो गया तो परधर्म हिला नहीं सकता। सर्विशक्तिवान के वच्चे माश्टर सर्विशक्तिवान के आगे अप पवित्यता आनहीं सकती। अगर संकल्प में भी माया आती है तो ज़रूर कोई गेट खुला है अत्वा निश्चे में कभी है तो आज बावा हम बच्चों को स्लोगान दे रहें त्रिकाल दर्शी किसी भी बात को एक काल की द्रिष्टी से नहीं देखते हैं हर बात में कल्यान समझते हैं तो आज की मुर्ली का नुसर हम सो मल लेंगे मैं माश्टर सर्विशक्तिवान आत्मा हूँ मुर्ली को और गहरी रिती से चिंतन करते हुए निरंतर मीठे बाबा की याद में रहना है कि सर्विशक्तिवान बाबा सदा मेरे साथ है मुस्कुराते रहिए आगे बढ़ते रहिए पुरुशार्थ करते रहिए खुश रहें स्वस्त रहें मस्त रहें ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती